Hello friends, question number next कहना चाह रहा है कि show that the moment of inertia of a right circular cone whose height is H. आपको एक moment of inertia शो करना है किसी सॉलिड कोन का जिसकी हाइट एच है and the radius of whose base is A, जिसके बेस की रेडियस मेरे पास ए है, इज कितना दिखाना है, three M square A square बटे twenty, six H square plus A square divided by H square plus के A square about slant height, यानी उसकी जो तिरछी ऊंचाई है उसके रिस्पेक्ट में दिखाना है। अर्थात आपको अगर ये तिरछी ऊंचाई है इसके रिस्पेक्ट में moment of inertia आपको ये दिखाना है। And three M upon eighty H square plus के four A square about a line through the centre of gravity. और ये moment of inertia दिखाना है आपको किसके रिस्पेक्ट में, three M upon eighteen H square plus four A square दिखाना है आपको सेंटर ऑफ ग्रेविटी के रिस्पेक्ट में of the cone perpendicular to its axis, जो एक्सिस के परपेंडिकुलर है, जो एक्सिस के परपेंडिकुलर है और सेंटर से पास होती है उसके रिस्पेक्ट में आपको moment of inertia आपको ये दिखाना है। ओके, चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। मान लिया जाए ये आपका solid circular cone है, मैंने कोन बनाया, this is solid circular cone, clear है ना। ये हाइट जो है, ये वाली हाइट जो दे रखी है, ये दे रखी है एच, यहाँ से और यहाँ तक। ओके, मान लिया जाए ये आप एक्स एक्सिस मान लो, ये आपकी एक्स एक्सिस हुई, ये आपका ओरिजिन पॉइंट हुआ और ये आपकी वाई एक्सिस हुई, सपोज that. Clear है ना, समझ आ चुकी। ये बेस रेडियस दे रखी है मेरे को ए, मैंने इसका नाम दिया ग्राफ के अकॉर्डिंग जो पहले बना रखा है वही दूंगा। ये डी है, ये ओ है, ये मैंने ए मान लिया, ये पॉइंट मैंने बी मान लिया और यहाँ मैंने एक छोटी सी circular disc Lee, this is my circular disc, ये मेरी कोई सर्कुलर डिस्क है जिसका एरिया मैंने कितना मान लिया, चौड़ाई मैंने इसकी मान ली कितनी, डेल्टा एक्स, और ये वाला इसका सेंटर पॉइंट माना मैंने, suppose that this is C, और ओ सी को मैंने मान लिया ये वाली दूरी एक्स है, और ये वाला एंगल मैंने मान लिया vertical angle, semi vertical angle मान लिया मैंने अल्फा, और इसका नाम दिया मैंने डिस्क का पी क्यू। क्लियर। पहले इतने ग्राफ की बात करते हैं। क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि अबाउट ए स्लैंट हाइट, यानी ये जो तिरछी ऊंचाई है इसके रिस्पेक्ट में आपको moment of inertia कैलकुलेट करना है। क्वेश्चन आपको खुद बता देगा कि थ्योरम लगनी है कि सिंपल मेथड से क्वेश्चन निकलेगा। स्लैंट, स्लैंट हाइट की बात है तो जाहिर सी बात है थ्योरम का यूज़ किया जाना है। क्लियर। ग्राफ पूरा करता हूँ मैं, वैसे तो ग्राफ बता दिया है मैंने, लेकिन एक बार फिर बताता हूँ।
ये आपका कौन है पूरे का पूरा, ये कौन हुआ आपका, ओके। इस पॉइंट को डी मान लिया, इस पॉइंट को मैंने सी मान लिया, एलिमेंट्री डिस्क मैंने ले ली, इसका पॉइंट का नाम रखा पी। इसको यहाँ क्यू मानना चाहो तो यहाँ मान लो, क्यू यहाँ मानना चाह रहे हो तो यहाँ मान लो, आपकी मर्जी है। ये वाले पॉइंट को सी मान लिया, यहाँ से यहाँ तक की दूरी मैंने एक्स ले ली, और ये वाली इसकी हाइट है मेरे पास कितनी, H, this is H. Base radius मैंने ए मान ली, ओके। सेमी वर्टिकल एंगल मैंने मान लिया अल्फा। आपको moment of inertia निकालना है with respect to O A, this is your question, okay. अब मैं जहाँ भी आपको डाउट होगा एक एक वर्ड इसके अंदर क्लियर करने की कोशिश करूँगा, आप समझने की कोशिश करना। मैं कहना चाह रहा हूँ कि suppose that M be the mass of a right circular cone, okay. ये जो सर्कुलर कोन है इसका मास मैंने एम मान लिया, एंड हाइट एच जो कि मेरे को गिवन है, बेस रेडियस ए मेरे को फिर गिवन है। मैं कह रहा हूँ कि alpha be the semi vertical angle, okay. इसका सेमी वर्टिकल एंगल मैंने अल्फा मान लिया, और rho is the density, density मैंने कितनी मान ली, मैंने मान ली है रो, ओके। आगे की तरफ चलते हैं, यहाँ तक के तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहली कैलकुलेशन करता हूँ भाई मैं, ध्यान से देखना है आपको कैलकुलेशन का फर्स्ट स्टेप। सो that हमारे पास जो एम होता है बेटा, ये ग्राफ देखना ज़रूरी है, और ये ओके चलो, मेरे पास एम बराबर जो होता है वो होता है, देखो आप फार्मूला देखो क्या होता है। हमारे पास एक फार्मूला होता है, आयतन बराबर होता है, आयतन बोले तो वी बराबर होता है एक बटे तीन pi R square into H, okay. M बराबर जो होता है मेरे पास होता है रो इंटू वी, ओके। अब यहाँ मेरे को आर की वैल्यू निकालनी है, यानी ये निकालनी है। अगर मैं इसको कैलकुलेट करूँगा, ध्यान से देखना है आपको, ये मेरा ए है, ये मेरा बी है, और ये वाला पॉइंट मेरा कितना है, ओ है, ये वाला पॉइंट ओ है, ये वाली ऊंचाई देखो आप, ये ऊंचाई दे रखी है मेरे को एच, और ये वाला एंगल मेरा कितना है, अल्फा, आपको पता है क्वेश्चन के अंदर मैंने मान लिया है। इसको कैलकुलेट कर रहा हूँ तो डायरेक्ट मैंने टेन अल्फा का यूज़ किया। टेन अल्फा बराबर होता है लंब बटे आधार, यानी परपेंडिकुलर अपॉन बेस। परपेंडिकुलर की वैल्यू मेरे पास ए बी है, ओके, और बेस मेरे पास कितना है, एच। और अगर मैं ए बी की बात करूँगा, ए बी बराबर मेरे पास निकल करके आया H into tan alpha, okay. और ए बी मेरे पास क्या है बेटा, ए बी बराबर है मेरे पास त्रिज्या है, बोले तो आर है, radius is equal to R है। आर की वैल्यू कितनी निकल गई, H into tan alpha, okay. यहाँ मेरे को चाहिए आर स्क्वायर, आर स्क्वायर मैंने कैलकुलेट किया, मेरे पास निकल करके आया H square into tan square into alpha, okay. जब मैं इसकी वॉल्यूम आयतन निक-, अ, मास निकालने के लिए वैल्यू डालूंगा, मेरे पास निकल करके आएगा एम इज इक्वल टू, ये होता है बेटा one upon three pi R square H into rho. तो मैंने क्या किया, एक बटे तीन मेरा एज इट इज, पाई मेरा एज इट इज, रो मेरा एज इट इज, एच मेरा as it is, R square की वैल्यू डाली H square tan square alpha. तो यहाँ से मेरा एम जो निकल करके आया बेटा वो ये निकला एक बटे तीन निकल गया पाई रो एच की power three tan square alpha. Clear? देखो आप, यही मैंने इसके अंदर कैलकुलेट किया। कैलकुलेट करने के बाद मेरे पास जो एम की वैल्यू निकल करके आई, देखो आप यहाँ निकल करके आ रही है one upon three pi rho H की power three tan square alpha, एक बटे तीन पाई रो एच की power three tan square alpha. Clear? आगे की तरफ चलते हैं। नाउ हमारे पास ये जो इस तरह से जो एक्सिस के का मैंने आपको थ्योरी बताई थी, ये कंसेप्ट भी बताया था आपको कि भाई अगर हमारे पास ये जो कोई एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दे रखी है, इसके अलावा अगर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन दिया हुआ है और कोई दूसरी एक्सिस के रिस्पेक्ट में moment of inertia कैलकुलेट करना है तो उसका जो फार्मूला होता है बेटा, देखो आप यहाँ क्वेश्चन के अंदर भी कह रहा है अबाउट स्लैंट हाइट। ये देखो पहले तो इस चीज़ को समझो आप, मैं ओ ए के रिस्पेक्ट में क्यों निकाल रहा हूँ। Moment of inertia about slant height, यानी ये जो तिरछी ऊंचाई है इसके रिस्पेक्ट में moment of inertia निकालना है। एक्सिस मेरी ये है और ये है, ये मेरी एक्स एक्सिस है, ये मेरी वाई एक्सिस है। ओके, तो इसके लिए मैं आपको फार्मूला बता चुका था बेटा लेक्चर के अंदर, लास्ट लेक्चर्स में मैं इसका प्रूफ दे चुका था। फार्मूला जो होगा वो होगा A cos square alpha plus B sine square alpha minus two F sine two alpha. This is fix formula, proof दे चुका था मैं इसका। जहाँ मेरे पास ए जो होता है, A is the moment of inertia about X axis, about O X या एक्स एक्सिस। बी जो होता है moment of inertia about Y axis. F जो होता है वो होता है product of inertia about O X and O Y, यानी अगर body O X, O X और ओ वाई के बीच में यहाँ रखी हुई है, यह प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया होता है। क्लियर है ना, फंडामेंटल कंसेप्ट क्लियर। अब एलिमेंट्री डिस्क कवर करूंगा और उसके बेस पर आपको कुछ बताने की कोशिश करूंगा। Now let us consider an elementary disc P Q parallel to the base. ये जो मेरा बेस है, ये जो बेस है, ये आपको जो दिख रहा है डी, ये वाला, ये वाला जो होता है बेस, ये वाला जिसके ऊपर मैं ये डॉट फेर रहा हूँ, ओके, इस बेस के पैरेलल मैंने एक एलिमेंट्री डिस्क कंसिडर की, ओके, और उस डिस्क का नाम रखा मैंने पी क्यू, जिसकी थिकनेस मैंने अभी बताया भी था आपको, ये वाली मैंने ले ली delta X, okay, delta X ले ली मैंने। At a distance, at a distance X, कितनी दूरी पर ली मैंने, एट ए डिस्टेंस एक्स, देखो आप, at a distance X from the origin point from O, okay. Now I will calculate the mass of elementary disc. Now the mass of elementary disc, suppose that delta M है, डेल्टा एम बराबर है, मैंने जो लिखा हुआ है पाई Rho x square tan square alpha into d x. सवाल पैदा होता है सर ये कैसे निकल गया? आपको पता है सर्कल का जो एरिया होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है। सर्कल का एरिया कितना होता है बेटा? पाई आर स्क्वायर होता है। देखो आप, ये आपकी जितने की ज़रूरत है सिर्फ उतना ही ग्राफ बनाऊंगा। ये सिचुएशन है अब की बार। ये तो आपका ओ है, ये पॉइंट सी है, ये वाला पॉइंट पी है। इस ग्राफ की बात कर रहा हूँ, ओ सी पी, यहाँ जो कनेक्शन है, रेडियस निकालनी है मेरे को, मेरे को कैलकुलेट करना है पी सी, ओके। और ये वाला एंगल मेरा कितना है? अल्फा है। और ये वाली दूरी कितनी है? एक्स। मैंने टेन अल्फा का यूज़ किया, tan alpha is equal to कितना होगा भाई? Tan theta is equal to लंब बटे आधार होता है, पी सी अपॉन ये निकल गया एक्स, पी सी कितना निकल गया बेटा? एक्स इंटू टेन अल्फा निकल गया ना। पी सी बराबर मेरे पास क्या है? पी सी बराबर है मेरे पास रेडियस, और पी सी की जो वैल्यू निकल करके आई वो निकल करके आई एक्स टेन अल्फा, निकल गई ना। अब मेरे को डेल्टा एम चाहिए, डेल्टा एम कैलकुलेट कर रहा हूँ मैं। डेल्टा एम बराबर जो होता है वो होता है रो इंटू एरिया, और सर्कल का एरिया बराबर कितना होता है? वो होता है pi into pi r square. A बराबर पाई तो ये हो चुका, रेडियस मेरे पास आ चुकी, ये देखो रेडियस है इसकी सी पी, मैं लिखा भी है सी पी रेडियस, रेडियस का स्क्वायर कितना हुआ? X square into tan square alpha. Clear है ना? नो प्रॉब्लम। एम बराबर या डेल्टा एम बराबर मेरे पास होता है रो इंटू ए, मैंने जैसी वैल्यू डाली रो तो मेरे पास ये हुआ, ये हुआ pi into x square into tan square alpha into delta x, आप भी जानते हो जो उसकी थिकनेस है। ओके, सीधा सीधा निकल गया। आगे की तरफ चलते हैं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ तक के। Now the moment of inertia of a disc, इस डिस्क का moment of inertia कैलकुलेट कर रहा हूँ about O X, X X के रिस्पेक्ट में निकालूंगा, वाई एक्स के रिस्पेक्ट में निकालूंगा, फिर मैं स्लाइंट वाला फार्मूला लगा दूंगा। ओके, देखो बेटा ध्यान से सुनना, ओ एक्स बराबर ये तो होता है इतना फार्मूला, एक बटे दो तो फिक्स फार्मूले के अंदर चलता है। फार्मूला ये होता है बेटा, इसका जो moment of inertia निकालने का फार्मूला जो होता है वो ये होता है, इधर बता रहा हूँ बेटा, एक बटे दो होता है इंटू एम होता है इंटू जो दूरी होती है डी उसका स्क्वायर होता है। ओके, अब दूरी देखते हैं कौन सी, तो भाई जाहिर सी बात है जब मैं एलिमेंट्री डिस्क का एरिया कैलकुलेट कर रहा हूँ एक बटे दो तो होगा ही, डेल्टा एम भी होगा। दूरी देखो कितनी है यहाँ से यहाँ तक, देखो आप भाई पार्टिकल तो मेरा यही है ना, एलिमेंट्री पार्ट तो यही है ना। अगर आप मेरी लेक्चर सीरीज़ देख रहे हो, मैंने उसको यही बताया था, एक अलग से जो है मैंने एल्गोरिथम भी आपको बताया था कि बेटा निकालना क्या है, जहाँ आपकी बॉडी है और जिस अक्स के रिस्पेक्ट में निकाल रहे हैं उसके बीच की दूरी। क्लियर? तो एक बटे दो तो मेरा ये हो चुका बेटा, एक बटे दो ये होते ही मेरे पास जो है आगे की तरफ चलता हूँ मैं। अभी मैं सी पी कैलकुलेट कर चुका था, सी पी का स्क्वायर। देखो बेटा आप एक बटे दो इंटू आपको भी पता है दूरी कितनी होगी, सी पी होगी। मैंने सी पी का स्क्वायर डाला, एक बटे दो डेल्टा एम की वैल्यू डाली, pi rho x square tan square alpha, okay. और सी पी की वैल्यू कितनी है, ये देखो मैंने सी पी निकाली हुई है। सी पी मेरे पास कितनी है बेटा, एक्स टेन अल्फा है। जब मैं इसका स्क्वायर करूंगा x square tan square alpha आ जाएगा, तो जाहिर सी बात है दो पावर यहाँ से दो पावर यहाँ से पावर चार आ जाएगी, दो टेन स्क्वायर अल्फा की पावर दो अगली टेन स्क्वायर अल्फा की पावर टेन की पावर फोर अल्फा आ जाएगी। ये चीज़ आपकी समझ आ चुकी, क्लियर। देखो आप यहाँ सी पी का square x square tan square alpha तो यहाँ से आ रहा है, x square tan square alpha यहाँ से आ रहा है, एक्स की पावर फोर टेन की पावर फोर अल्फा आ चुका, पाई रो जो का तुम एक बटे दो फार्मूले में है, निकल गया। आगे चलते हैं भाई, ये चीज़ क्लियर। नेक्स्ट, सो that अब ये डिस्क का तो मैं निकाल चुका बेटा, अगर मैं टोटल का निकालूंगा, इसका टोटल का ये जो मेरे पास, ए, कोन दे रखा है, अगर टोटल कोन का moment of inertia मैं निकालूंगा तो जाहिर सी बात है मेरे को इंटीग्रेट करना होगा। भाई ये एक डिस्क यहाँ भी आ सकती है, ऐसी यहाँ भी डाली जा सकती है, ऐसी यहाँ भी डाली जा सकती है। एक तरीका तो ये है कि बहुत सारी डिस्क बना करके सबको जोड़ दूँ, एक तरीका ये है कि जहाँ से जहाँ तक ये चल रही है डिस्क मैं उसको इंटीग्रेट कर दूँ। मैंने वही किया, तो मैं अब कोन का moment of inertia निकाल रहा हूँ अबाउट एक्स एक्सिस, देखो कितना निकलता है। Okay, so that the moment of inertia, now I am calculating the moment of inertia. किसका moment of inertia निकाल रहा हूँ, अबाउट ओ एक्स। किसका moment of inertia है, यह है मेरे पास कोन का, जो मेरा कोन है ये, ओके, पूरे कोन की बात कर रहा हूँ, ये वाला जो पूरा कोन है, ये वाला जो पूरा कोन है। ओके, चलते हैं आगे की तरफ। तो भाई यहाँ से जो वैल्यू निकल करके आएगी, कितनी निकल करके आएगी बेटा, ये देखो आप, पहले तो हाइट देख लो, इंटीग्रेशन कहाँ से होगा, ज़ीरो से लेकर लास्ट तक हाइट कितनी है इसकी, आपको भी पता है हाइट एच है। देखो ना आप, हाइट कितनी है इसकी, ज़ीरो से लेकर एच तक, इंटीग्रेशन कितना हुआ ज़ीरो टू एच, और डेल्टा एम को मैंने इंटीग्रेट किया जो कि वैल्यू दे रखी थी वन अपॉइंट टू आपके सामने है, one upon two pi rho x की पावर फोर टेन की power four alpha into delta x. Clear है ना। अब मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा और रिजल्ट निकालने की कोशिश करूंगा, ध्यान से देखना आप। ये मेरा टोटल गेम है यहाँ पे जो चल रहा है। देखो बेटा भाई इसके अंदर से जो कांस्टेंट है वो तो बाहर आ ही जाएगा, आप इस चीज़ को समझने की कोशिश करना। आप इसके अंदर से एक बटे दो बाहर आ चुका, पाई बाहर आ चुका, रो बाहर आ चुका, टेन की पावर फोर अल्फा बाहर आ चुका, एक्स की पावर फोर का इंटीग्रेशन एक्स की पावर फाइव अपॉन फाइव आ चुका, ज़ीरो टू एच लिमिट है, क्लियर है ना। तो जैसे ही मैं लिमिट डालूंगा कितना निकल करके आएगा, पाँच दूनी दस तो ये निकला, एक बटे दस तो ये हुआ, एक बटे दस हुआ, पाई आ रो आ एच की पावर फाइव हुआ, टेन की पावर फोर अल्फ़ा आपके सामने है। निकल गया ना? कैसे निकल कर क्या इंटीग्रेट करते ही रिजल्ट आ चुका। चलो नो प्रॉब्लम। बट एम की वैल्यू देखो बेटा, मैं एम कैलकुलेट कर चुका था, ध्यान से सुनना, फिर मैं आपको बता भी रहा हूँ। बट एम बराबर था मेरे पास एक बटे तीन पाई रो एच की power three tan square alpha, ये था ना। मैं कह भी रहा हूँ कि मेरे पास एम जो है एक बटे तीन पाई रो एच की power three tan square alpha है, ये जो मैंने सबसे पहले कैलकुलेट किया था। So that now I am calculating the moment of inertia about O X. ध्यान से देखना है बेटा, आपके पास जो रिजल्ट आ रखा है आपको इसको तीन से ऊपर नीचे गुना कर दो। ये जो है ना about A moment of inertia कितना आया आपके पास, आपका जो एम आई आ रखा है वो आ रखा है बेटा पाई रो एच की power five tan square alpha, sorry tan की power four alpha, alpha upon कितना आ रखा है टेन। मैंने इसको तीन सौ गुणा यहाँ कर दिया, तीन सौ गुणा कर दिया मैंने यहाँ, और मैंने इसको लिखा बेटा इसमें से एक बटे तीन अलग निकाला, पाई अलग निकाला, रो अलग निकाला, एच की पावर थ्री निकाला, टेन स्क्वायर अल्फा निकाला। एक क्वांटिटी तो, तो मैंने ये लिखी। यहाँ मेरे पास कितना बचा बेटा, एक तो तीन बचा ऊपर, और एच की पावर तीन निकाल दी ना, एच की पावर दो बची मेरे पास यहाँ, और ये टेन स्क्वायर अल्फा बचा मेरे पास यहाँ, यही बचा ना, क्लियर है ना। इसकी वैल्यू कितनी है आपके सामने है एम। और आगे की तरफ चलते हैं। ओके, तो मेरे पास कितना निकल गया बेटा यहाँ से, ये निकल कर के आया three H square tan square alpha, okay, three H square tan square alpha upon कितना हुआ टेन, आ चुका ना। अब आगे देखते हैं, देखना बेटा मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये आपका ट्रायंगल दिया हुआ है, टेन अल्फा कैलकुलेट करूँगा इसके अंदर से मैं। आपका ट्रायंगल सीधे का सीधा ये दे रखा है, ये आपका कितना है भाई ओ, ये आपका कितना है बी, ये आपका कितना है ए, ये हाइट दे रखी है आपको एच। इस ट्रायंगल के अंदर लिया बी ए ओ के अंदर, ये वाला एंगल मेरा कितना है अल्फ़ा। तो जैसे ही मैं यहाँ से टेन अल्फ़ा की वैल्यू निकालूंगा, टेन अल्फ़ा बराबर मेरे पास कितना निकल करके आएगा, ये वाली दूरी कितनी दे रखी है ए, ओके, बराबर कितना होगा टेन थीटा लंबटे आधार ए अपॉन कितना हो जाएगा एच। और यहाँ से मैंने जैसे इसके अंदर वैल्यू डाली तो मेरे पास इधर moment of inertia जो चल रहा है एम आई बराबर कितना निकला three H square into tan tan square alpha की वैल्यू निकली A square upon H square बटे दस। इससे मेरा ये कैंसिल कितना निकल गया बेटा three A square upon ten, और ये वाली वैल्यू ध्यान से देख लेना आप, यहाँ ये जो बचा हुआ था ये कितना था इंटू एम भी था, ओके इंटू एम, ये तो एम हो चुका ना। देखो ना कहाँ लिखा है मैंने? ओके, मैंने तीन से गुणा किया था ना, ये बटे में दस तीन से गुणा करने के बाद ये मेरे पास एम बन चुका था ना। यहाँ से देखो ना आप, ये वाला जो एम है एक बटे तीन पाई रो एच की power three tan square alpha, एक बटे तीन पाई रो एच स्क्वायर टेन की पावर टेन स्क्वायर अल्फा, ये तो वैल्यू मेरे पास एम आ चुकी, three H square tan square alpha ये आ चुका, और बटे कितना है दस है ना, ये देखो आप moment of inertia में, ये यहाँ भी देख लो आप, बटे कितना है दस, ये मेरा दस, तो फाइनली कितना निकल करके आया three A square M upon ten. Clear कैसे निकल गया, ये देखो आप three A square M upon ten. Now I am calculating the moment of inertia, दूसरे उसके रिस्पेक्ट में निकाल रहा हूँ, ओ वाई के रिस्पेक्ट में निकाल रहा हूँ, पैरेलल एक्सिस ये इसके रिस्पेक्ट में moment of inertia कैलकुलेट कर रहा हूँ about O Y. This is important. Okay, moment of inertia about O Y, तो फार्मूला क्या होता है बेटा, देखो आप moment of inertia about the parallel diameter P Q, आप भी जानते हो अगर इसके रिस्पेक्ट में निकालना है तो इसके रिस्पेक्ट में निकालना होगा और सेंटर ऑफ ग्रेविटी के रिस्पेक्ट में निकालना होगा। ओके, मैंने वही किया, moment of inertia about the diameter P Q plus moment of inertia at point C about O Y, ये तो दोनों कंसेप्ट होते हैं। चलो तो भाई यहाँ से देखो आप moment of inertia about O Y, ये तो होता है फार्मूला एक बटे चार डेल्टा एम। ये देख लो आप सी पी, ये तो चलनी चलनी है भाई, क्योंकि इसके पैरेलल निकाल रहा हूँ इस दूरी का स्क्वायर, क्योंकि पार्टिकल मेरा यहाँ है, एक बटे दो C P square plus delta M into O C square, इस अक्स के रिस्पेक्ट में निकाल रहा हूँ तो ये दूरी चलती है, आपको पता है अगर आपने मेरी थ्योरम देखी हो। ओके, जब मैं इसके रिस्पेक्ट में निकालूंगा ओ सी का स्क्वायर तो ये आएगा, प्लस सेंटर ऑफ ग्रेविटी के रिस्पेक्ट में यहाँ से निकाल रहा हूँ ना तो दूरी तो यही होगी ना सेंटर ऑफ ग्रेविटी के रिस्पेक्ट में ओ सी स्क्वायर। अब मैं इसको सॉल्व करके दिखाता हूँ आपको कितना आ रहा है क्या आ रहा है, फिर आगे की तरफ चलेंगे। पहली बात तो ये है कि सी पी तो मैं निकाल चुका था बेटा, देखो आप सी पी तो मैं पहले ही कैलकुलेट कर चुका था। सी पी था मेरे पास कितना, मैं यहाँ लिख रहा हूँ सी पी मेरे पास आ चुका था एक्स टेन अल्फा, निकल गया था ना। सी पी के साथ साथ मेरे को चाहिए ओ सी, ओ सी की बात कर लेते हैं अब, ये तो मैं पहले ही निकाल चुका था। ये देखो, कभी आप कहोगे सर कहाँ से है, ये देखो मेरा सी पी ट्रायंगल के अंदर सी पी पहले ही कैलकुलेट कर चुका था एक्स टेन अल्फा। अब मेरे को चाहिए क्या भाई, मेरे को चाहिए ओ सी। चलो भाई ट्रायंगल उठाते हैं और ओ सी की वैल्यू देखते हैं। ये मेरा ओ है, ये मेरा सी है, सीधा सीधा O C is equal to कितना एक्स नहीं है क्या, ये एक्स है ना, आपके सामने है ना। अगर ये पॉइंट पी है, ये वाई एक्स जैसे जा रही है, ये वाला एंगल अल्फा है, एक्स स्क्वायर होएगा ना सीधा का सीधा। चलो भाई वैल्यू डालता हूँ, रिजल्ट कैलकुलेट करता हूँ, देखते हैं भाई कितना है। तो यहाँ से मेरे पास निकला बेटा एक बटे चार तो ये हुआ, Delta M C P square कितना है, सी पी की वैल्यू है मेरे पास x square tan square alpha और प्लस ओ सी की वैल्यू मेरे पास कितनी है, एक्स स्क्वायर डेल्टा एम। मैंने यहाँ से डेल्टा एम कॉमन ले लिया, कितना बचा मेरे पास बेटा, ये बचा एक बटे चार x square tan square alpha plus के एक्स स्क्वायर। डेल्टा एम की वैल्यू डालो आप, आपको पता है डेल्टा एम कितना है। ओके, अगर डाउट है तो मैं बता रहा हूँ, चूँकि डेल्टा एम बराबर है मेरे पास pi rho x square tan square alpha into delta x, ये वैल्यू है। देखो मैं पहले ही कैलकुलेट कर चुका था, डेल्टा एम मेरे पास कितना है, pi rho x square tan square alpha. Okay, मैंने वैल्यू डाली, वैल्यू डालने के बाद देखता हूँ कितना रिजल्ट निकल करके आता है। ये, ये moment of inertia चल रहा है बेटा, ये हुआ मेरे पास, यहाँ डेल्टा एम की वैल्यू डाली, ये हुआ pi rho x square tan square alpha delta x. Okay, आगे की तरफ चलते हैं और प्लस, प्लस कितना हुआ मेरे पास भाई, प्लस मेरे पास हुआ अगले वाला स्टेप डेल्टा एम की वैल्यू जो है ना, यहाँ ये तो बाहर आ चुका, यहाँ pi rho x square tan square alpha into delta x, अंदर मेरे पास कितना हुआ बेटा, एक बटे चार ये हुआ, एक्स स्क्वायर हुआ, टेन स्क्वायर अल्फा हुआ, प्लस एक्स स्क्वायर हुआ। आप यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लो, एक्स की पावर फोर आ जाएगा, ये रख एक एक्स स्क्वायर तो ये है। ओके, देखो आप एक बटे चार x square tan square alpha plus x square आपका ये मैच हो चुका, ये एम की वैल्यू मैच हो चुकी इंटू डेल्टा एक्स, ये तो चलना ही चलना है। क्लियर, समझ आ चुकी बात। आगे की तरफ चलते हैं। तो यहाँ के जस्ट बाद मेरे पास जो रिजल्ट निकल करके आया बेटा, moment of inertia about O Y, ये देखो आप, ये वाली लाइन मैंने फिर से लिखी, एक बटे चार मैंने यहाँ से कॉमन ले लिया, ये हुआ टेन स्क्वायर अल्फा प्लस इधर फोर आ जाएगा, एक्स स्क्वायर भी कॉमन लेकर के एक्स की पावर फोर पाई रो और एक्स की power two into delta x. Clear है ना, नो प्रॉब्लम। आगे चलते हैं। Now the moment of inertia about Y axis, चलो भाई now the moment of inertia about Y axis, देखता हूँ कितना है। Moment of inertia about Y axis calculate कर रहा हूँ मैं, तो वाई एक्सिस कैलकुलेट करने के लिए moment of inertia about Y axis, वही मेरा ओवरऑल इंटीग्रेशन इसका कैलकुलेट कर रहा हूँ। सवाल पैदा होता है सर जब आप ओ वाई के रिस्पेक्ट में moment of inertia कैलकुलेट कर रहे हो तो ये लिमिट क्यों ले रहे हो बेटा, इसी का कैलकुलेट करना है क्योंकि वेरिएबल क्वांटिटी मेरे पास डेल्टा एक्स है। लिमिट हुई मेरी जीरो टू एच, एक बटे चार tan square alpha प्लस के फोर पाई रो एक्स की power four tan square alpha into delta x. Okay, अब देखो बेटा वेरिएबल क्वांटिटी क्या है, एक्स है, एक्स की पावर फोर का इंटीग्रेशन क्या होगा, एक्स की पावर फाइव हो जाएगा ना, ये होगा बेटा एक्स की पावर पाँच बटे पाँच और ये होगा ज़ीरो टू एच, ये निकल करके आएगा एच की पावर पाँच बटे पाँच, इस पाँच का चार के साथ गुणा होती ही बीस। Clear, pi rho tan square alpha, pi rho h की power five tan square alpha as it is, tan की power four alpha, sorry tan square alpha plus के फोर एज इट इज. सिर्फ यहाँ चेंज आया, ये हुआ एच की पावर फाइव अपॉन फाइव, पाँच से इसकी गुणा कर दी एक बटे बीस ये हुआ, पाई रो एच की पावर फाइव ये है, ये रखा हुआ है, ये वाला स्टेप जो का तू, ये वाला स्टेप जो का तू। क्लियर, आगे की बात करते हैं। अगर मैं इसको ध्यान से सुनना, मैं इसको एम के अंदर चेंज करता हूँ, फिर फिर आप कहोगे कि सर एम की वैल्यू क्या है, ध्यान से सुनना, मेरे पास एम बराबर जो है, एम बराबर निकला हुआ था एक बटे तीन पाई रो एच की पावर थ्री था और टेन स्क्वायर अल्फा था। ओके, जब आप इसको सॉल्व करोगे, इसमें देखो बेटा आप इसको ऊपर नीचे तीन से गुणा करने की कोशिश करो, आपके पास जो रिजल्ट आ रहा है वो है पाई रो एच की पावर थ्री में लिख दो इसको, एच की पावर थ्री में लिख दिया मैंने, पाई रो एच की power three tan square alpha की वैल्यू कितनी निकल करके आएगी यहाँ से, क्या थ्री एम नहीं होगी क्या? ओके, मैंने वही किया, पाई रो एच की पावर थ्री और टेन स्क्वायर अल्फा की वैल्यू मैंने डाल दी थ्री एम, एच की पावर फाइव थी, एच की पावर टू बची बटे ट्वेंटी बचा और टेन की पावर टू अल्फा प्लस के फोर। क्लियर है ना? आगे चलते हैं। अब यहाँ से देखो बेटा टेन अल्फा की वैल्यू फिर से कैलकुलेट करता हूँ और आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये मेरे पास सिचुएशन है, ये मेरे पास जो है ना ओ है, ये मेरे पास ए है, ये सॉरी ये मेरे पास बी है, ये मेरे पास ए है। ये वाला देखो आप ओ बी ए, ये वाली दूरी मेरी ए है, ये वाली हाइट मेरी एच है, ये वाला एंगल मेरा अल्फ़ा है। तो टेन अल्फ़ा की जब मैं बात करूँगा, टेन अल्फ़ा बराबर कितना होगा, आपके सामने है ए अपॉन एच होगा। ओके, मैंने इसकी वैल्यू डाली, आप यहाँ देखो, आप इसकी वैल्यू डालो, वैल्यू डालते ही कितना होगा ये, ध्यान से सुनना, ये यहाँ निकल करके आएगा, नए पेज पर बताता हूँ आपको वरना डाउट लग जाएगा। पेज भी ख़त्म हो चुके सारे यार, यही पेज उठाता हूँ, ध्यान से देखना बेटा। ये आपके पास निकला थ्री एम बटे twenty into h square alpha, tan alpha की वैल्यू कितनी हुई मेरे पास, ए अपॉन एच आ चुकी, ये हुआ a square upon h square plus के फोर। जब मैं इसको सॉल्व करूँगा तीन एम एच स्क्वायर बटे twenty a square plus four h square बटे एच स्क्वायर, एच स्क्वायर से एच स्क्वायर कैंसिल, ये आ जाएगा। क्लियर, ए भी निकल चुका, बी भी निकल चुका। अब मेरे को चाहिए साइन अल्फा और कोस अल्फा। अब ध्यान से सुनो बेटा, बी मेरा moment of inertia फिर आ चुका, बी निकल चुका moment of inertia, ए इससे पहले कैलकुलेट कर चुका था। मेरा जो ग्राफ है ध्यान से देखना है, क्या ये ग्राफ सिमेट्रिक नहीं है क्या भाई? अब इस ग्राफ की तरफ पहुंचो, एफ निकाल रहा हूँ मैं। जितना ग्राफ एक्स एक्सिस के ऊपर है उतना ही ग्राफ एक्स एक्सिस के नीचे है। ओके, जितना ग्राफ एक्स एक्सिस के ऊपर है उतना ही ग्राफ एक्स एक्सिस के नीचे है। और अगर कोई ग्राफ सिमेट्रिक होता है अबाउट एक्स एक्सिस, उसका मोमेंट प्रोडक्ट ऑफ inertia हमेशा ज़ीरो होता है। कई लेक्चर्स के अंदर ये बात भी आपको बता चुका। आगे चलते हैं, एफ भी आ चुका। अब नाउ, अब मेरे को चाहिए, ध्यान से सुनना, मैं लास्ट वैल्यू कैलकुलेट करूंगा बेटा। मेरा फार्मूला ये था, ध्यान से देखो आप, मेरा फार्मूला था ये A cos square alpha B sine square alpha minus F sine two alpha. F की वैल्यू तो ज़ीरो हो चुकी भाई, ए मैं कैलकुलेट कर चुका, देखो आप ए मैं कैलकुलेट कर चुका हूँ, ये देखो आप moment of inertia with respect to A, ये मेरा ए रखा हुआ है तीन अपॉन दस एम ए स्क्वायर, मैं इसको कैलकुलेट कर चुका। अगर आपको डाउट है ये देखो आप, A is equal to moment of inertia about O X कितना निकला था ये, बी मैं कैलकुलेट कर चुका, moment of inertia about Y axis, ये देखो आप बी मेरा कितना आया, बी मेरा ये आ चुका, this is my B, A और बी तो आ चुका। अब यहाँ से मेरे को चाहिए है टेन स्क्वायर अल्फा चाहिए, साइन स्क्वायर अल्फा चाहिए, एफ मेरा ज़ीरो हो चुका, एफ ज़ीरो हो चुका ना। आगे चलते हैं, इन दोनों की ज़रूरत अब नहीं है, इन दोनों पेज की ज़रूरत नहीं रही, जब ज़रूरत पड़ेगी मैं बात कर लूँगा। अब मेरे को चाहिए है टेन अल्फ़ा और sine alpha, sorry sine alpha चाहिए और कोस अल्फ़ा चाहिए, यही निकालने की कोशिश करूँगा, समझने की कोशिश करना बेटा। देखो आप ट्रायंगल बना हुआ है मेरा ये, ओके ठीक है ना, ये वाला एंगल अल्फा है, ये वाला पॉइंट कितना है वो, ये वाला पॉइंट आप मान लो बी, ये वाला पॉइंट मान लो आप कितना ए है, यही है ना। चलो भाई, अगर मैं कोस थीटा की बात करता हूँ, कोस थीटा बराबर होता है आधार बटे कर्ण। आधार मेरा एच है ना, और ये वाली दूरी कितनी है, ए है, तो जाहिर सी बात है ये वाली दूरी कितनी होगी बेटा, आपको भी पता है एच स्क्वायर प्लस के ए स्क्वायर होगी। ओके, मैंने डायरेक्ट कोस अल्फा निकाला, ये मैंने यहाँ गलत लिख दिया है, ओ बी है ये, cos alpha is equal to इस त्रिभुज के अंदर लिया, ओ ए बी के अंदर की बात कर रहा हूँ, ये देखो आप, अभी आपको डाउट लग जाए, ओ ए बी ये वाला ट्रायंगल, ओके इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ, देखो कितना निकल रहा है। तो कोस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण, आधार मेरा कितना है एच, कर्ण मेरा कितना है H square plus A square आपके सामने है। कोस थीटा बराबर आधार बटे कर्ण, दिस बटे दिस सीधा निकल गया। साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण A upon H square plus A square, clear आ चुका। आगे चलते हैं, मेरे पास moment of inertia का फार्मूला क्या था, A cos square alpha plus B sine square alpha minus के टू एफ साइन अल्फा। यही तो बोल रहा था मैं बहुत देर से। अब सवाल पैदा ये होता है कि सर ये क्यों है बेटा, जब एक एक्सिस ऐसे है, दूसरी एक्सिस ऐसे है, तीसरी किसी तीसरी एक्सिस के रेस्पेक्ट में निकालना होता है moment of inertia और दोनों का कोई पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होता है, तब इस फार्मूले का यूज़ होता है। ओके, क्वेश्चन खुद बता रहा है कि आपको इस फार्मूले का यूज़ करना है। स्लाइंट हाइट की बात क्लियर बोल रहा है, ये देखो slant height, about slant height, कहीं ना कहीं हिंट लिखा होता है क्वेश्चन के अंदर। ओके क्लियर। अब ए की वैल्यू डालता हूँ, देखो अब मैंने ए की वैल्यू लिखी हुई है, मेरे पास फार्मूला है A cos square alpha B sine square alpha minus के एफ टू साइन अल्फा। ए की वैल्यू मेरे पास कैलकुलेशन के बाद ये आ चुकी थी, बी की वैल्यू कैलकुलेशन के बाद मेरे पास ये आ चुकी थी। आप कहोगे कहाँ से आई है, कैसे आई है, आपको फिर से दिखा देता हूँ। ये मेरे पास ए की वैल्यू रखी हुई है, देखो आप सेम मैच हो रही है, और ये मेरे पास बी की वैल्यू जो मैंने कैलकुलेट की है तीन बटे बीस M H square A square plus four H square, clear है ना। F moment product of inertia zero हो चुका। आगे चलते हैं, ये वैल्यू मैंने इसके अंदर डाली बेटा, ए की वैल्यू यहाँ डाली, कोस थीटा की वैल्यू डाली। देखो अब आप कोस थीटा की वैल्यू डाल रहा हूँ, यहाँ मेरे को चाहिए cos square alpha, cos square alpha की वैल्यू निकल करके आएगी H square upon H square plus A square cos square alpha plus B की वैल्यू डाली तीन बटे बीस M A square plus four H square into sine square alpha. Sine square alpha की वैल्यू कितनी होगी, ए स्क्वायर बटे एच स्क्वायर प्लस के ए स्क्वायर। और देखो बेटा, जब यहाँ से मैं इसे कॉमन लेकर के सॉल्व करूँगा ना, मेरे पास यही आएगा, सीधी सी बात है। और यही आपको प्रूफ करना है बेटा। ओके, आप इसको बच्चों वाली कैलकुलेशन है, कॉमन लेकर के इसको हल करो, हल करते ही आपका ये रिजल्ट आ जाएगा। ओके, इसका जो सेकंड पार्ट है बेटा वो अगले पोर्शन के अंदर बताऊंगा। एक पोर्शन एक मेरे को ये भी बताना था, ओके, क्योंकि वीडियो की लेंथ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, इसलिए इस पोर्शन के अंदर सिर्फ इतना ही। चलो बाय।